नमस्कार दोस्तों और मेरे प्यारे विद्यार्थियों, मैं विष्णु शर्मा क्लियर विजन के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं, हार्दिक अभिनंदन करता हूं। Good morning Sandeep, good morning Anita. Anita बोल रही है शेयर भी कर दिया सर, बिल्कुल, thank you so much. Kamal Chaudhary good morning, Sandeep Meena, Neeraj good morning, Sanjay Gujar good morning, Tejaram अब क्लास स्टार्ट हो गई है, ठीक है। समय लगता है थोड़ा सा, कभी कभी कुछ अच्छा आपके लिए लाने के लिए थोड़ा सा समय लगता है, तो बस क्लास स्टार्ट हो रही है, आप फटाफट से शेयर कर दीजिए, जल्दी से शेयर करते रहिए। तो कल हमने पढ़ा था स्वान सॉन्ग। अब आपका काम स्टार्टिंग में यह है कि ये आपको समझ आया या नहीं आया, इसके लिए आपसे क्वेश्चन, चार ऑप्शन दे रहा हूं मैं, आपको बताना है क्या आंसर होगा, ठीक है। चलिए, good morning Gaurav, good morning Durgesh, Giriraj good morning, Mukesh Singh very good morning, Santosh Kumari, Babita very good morning, Anoop sir very good morning, Chetna very good morning. चलिए बहुत बढ़िया, सभी एक बार शेयर कर दीजिए, क्लास स्टार्ट हुई है, सभी को बताइए, फिर हम आगे बढ़ते हैं, ठीक है। कल वाला क्वेश्चन है, कल हमने एक मुहावरा पढ़ा था स्वान सॉन्ग, बहुत अच्छा शब्द था, एग्जाम्पल्स, एग्जाम्पल से हमने इसको लर्न भी किया था, याद भी किया था। अब आपको बताना है चार ऑप्शन में से आंसर, आंसर क्या होगा। पहला ऑप्शन दिया मैंने आपका लेटेस्ट, लेटेस्ट अकम्प्लिशमेंट, इसका उच्चारण भी लिख देता हूं मैं, अकम्प्लिशमेंट, ठीक है, ये इसका उच्चारण है। अकम्प्लिशमेंट यानी होती है उपलब्धि, अकम्प्लिशमेंट यानी क्या होती है, उपलब्धि। अब आपको फटाफट से बताना है कि क्या होगा। पहला ऑप्शन आपके पास लेटेस्ट अकम्प्लिशमेंट, और दूसरा लिखा मैंने आपका फाइनल गोल टू अचीव, तीसरा लिखा मैंने फाइनल अकम्प्लिशमेंट फिर लिखा मैंने समथिंग म्यूजिकल। चलिए चार ऑप्शन है। Kamini Sharma, Jai Shri Krishna, Chhotilal Meena very good, good morning. Acharya Ajay Sharma, स्वागत है आपका। चलिए Monika Meena good morning, Sawan good morning, Vikas Yogi God bless you good morning, Bindiya very good morning. चलिए बहुत बढ़िया, सभी लगभग लाइव आ गए हैं, एक बार शेयर कर दीजिए और मुझे फटाफट से इसका जवाब दीजिए, क्या आंसर आना चाहिए। कल मैंने आपको ये पढ़ाया था, इस क्वेश्चन आंसर क्या होगा। वेरी गुड, मुकेश ने बहुत बढ़िया आंसर दिया है, कामिनी सी बता रहे हैं, राम सिंह मीणा सी बता रहे हैं, पूर्णिमा विश्नोई सी बता रहे हैं, बबीता भी सी बता रहे हैं, लक्ष्मीकांत यादव सी, गीता मीणा सी, दीपक, मोनिका, सावन, संतोष कुमारी, दुर्गेश, प्रदीप, राम सिंह, निकिता, नीरज, बहुत बढ़िया। Najresh Kumari morning sir, answer दीजिए क्या होगा फटाफट से। कमल, सिमी भी सही बता रही है, बहुत बढ़िया। अनीता ने भी सही बताया है, चलो बहुत बढ़िया, सभी ने आंसर बताया सी, सभी ने आंसर बताया सी। और ये हमने पढ़ा भी था कि स्वान सॉन्ग क्या होता है, किसी भी व्यक्ति की अंतिम उपलब्धि, किसी भी व्यक्ति की अंतिम उपलब्धि जो है स्वान सॉन्ग कहलाती है। तेजाराम कौन सा टॉपिक चल रहा है बेटा? ये मुहावरा है, यानी वोकैबुलरी चल रही है, ठीक है, वोकैबुलरी पढ़ रहे हैं हम, शब्द याद करने की कोशिश कर रहे हैं। हेमेंद्र शर्मा सर रिपीट, हाँ आप कल आए नहीं होंगे इसलिए समझ में नहीं आया। तो स्वान सॉन्ग, स्वान सॉन्ग एक मुहावरा है यानी ईडियम है, और स्वान सॉन्ग का मतलब होता है किसी भी व्यक्ति की अंतिम उपलब्धि, किसी भी व्यक्ति की अंतिम उपलब्धि, इसको हम इंग्लिश में मुहावरे के रूप में क्या बोल सकते हैं, स्वान सॉन्ग बोल सकते हैं। जैसे कल हमने पढ़ा था कि सुशांत सिंह जो था, कल हमने पढ़ा था कि सुशांत सिंह जो था उसकी अंतिम उपलब्धि, उसकी अंतिम उपलब्धि बताओ कौन सी मूवी थी, उसकी अंतिम उपलब्धि थी दिल बेचारा। सुशांत सिंह की अंतिम उपलब्धि यानी सुशांत सिंह का स्वान सॉन्ग क्या रहा, स्वान सॉन्ग क्या रहा, अंतिम उपलब्धि क्या रही, दिल बेचारा मूवी रही जो अभी रिलीज हुई है और इसको बहुत ज्यादा फेम मिली है, बहुत अच्छी रेटिंग मिली है। संजय बहुत बढ़िया, चलिए, मतलब आज आपको थोड़ा सा मोटिवेशन टाइप फील हो रहा है क्या? चलो बहुत बढ़िया। तो हमारा क्वेश्चन का आंसर था फाइनल अकम्प्लिशमेंट। एक नए बच्चे का कमेंट आया था, अब आपको समझ में आ गया होगा I think, ठीक है। हेमंत, दिल बेचारा, हाँ बिल्कुल। चलिए बहुत बढ़िया। तो हम मुहावरे पढ़ रहे हैं, सिनोनिम एंटोनिम पढ़ रहे हैं, यानी मिक्स वोकैबुलरी चल रही है। आपके एग्जाम में 100% मिलेगी। पुराने एग्जाम के क्वेश्चन भी ले रहा हूं और लेटेस्ट जो वोकैबुलरी बन सकती है, लेटेस्ट जो क्वेश्चंस बन सकते हैं वो भी मैं आप तक पहुंचा रहा हूं, ठीक है। हेमेंद्र शर्मा thanks. चलो बहुत बढ़िया, आप समझ में आ गया ना। चलो फटाफट से सभी अपना प्रॉमिस निभाएं, अपने अपने 5 दोस्तों को, 3 दोस्तों को आप लाने वाले थे लाइव, हमारे चैनल से जोड़ने वाले थे, ताकि वो भी सभी सब्जेक्ट्स का आनंद ले सकें और पढ़ सकें। तो देखते हैं आप कितना शेयर करते हो, कितने स्टूडेंट्स आज नए जुड़ते हैं, है ना, ये हमें देखना है। चलिए ये स्क्रीनशॉट ले लो इसका, अनीता जी स्क्रीनशॉट के लिए बोल रहे हैं, एक बार स्क्रीनशॉट लो फिर आगे बढ़ेंगे, ठीक है। हो गया, चलिए नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। तो आज का नया शब्द क्या है, आज का नया शब्द देखते हैं और फिर आज कुछ नए इडियम्स, नए मुहावरे पढ़ने वाले हैं, उस पर हम बात करेंगे। रोजाना हम एक नया शब्द याद करते हैं, पहले उस पर बात कर लेते हैं। तो आज का नया वर्ड है new word of the day, new word of the day. चलिए, तो शब्द आपका एफ आर ई टी, इसका उच्चारण होगा फ्रेट। उच्चारण क्या होगा? फ्रेट। और इसका मतलब क्या है? किसी विषय पर क्या करना? चिंता करना। किसी विषय पर क्या करना? चिंता करना। बात समझ में आ गई? चलिए हाँ, टॉपिक भी स्टार्ट करेंगे। वोकैबुलरी भी टॉपिक ही है तेजाराम, वोकैबुलरी कोई नहीं पढ़ाता है और वोकैबुलरी के डायरेक्टली क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं और गलत होते हैं आपके। ग्रामर में आपको पढ़ाएंगे, ग्रामर भी इंप्रूव करेंगे, ग्रामर के क्वेश्चंस तो फिक्स हैं, लेकिन वोकैबुलरी में हमें साथ के साथ याद करनी चाहिए, ठीक है। वोकैबुलरी पढ़ने पर आप ज्यादा ध्यान दिया कीजिए। माही यादव गुड मॉर्निंग। चलिए, Chhoti Lal Meena very good morning, Banwari Lal good morning. चलिए बहुत बढ़िया। तो नया शब्द है आज का फ्रेट। उच्चारण भी होगा एफ आर ई टी का फ्रेट। इसका मतलब होगा किसी विषय पर क्या करना, फ्रेट करना। आप बोल सकते हैं नावडेज जो पेरेंट्स हैं, आजकल क्या हो रहा है इन दिनों, या आजकल क्या हो रहा है, जो पेरेंट्स हैं, ठीक है, पेरेंट्स किस विषय पर चिंता कर रहे हैं आपको भी पता होगा। पेरेंट्स फ्रेट ओवर, किसी विषय पर चिंता करना। प्रेजेंट सिंपल टेंस यूज कर रहा हूं, इसको कंटिन्यूअस में बदल देते हैं। Parents are, are fretting over, fretting over, किस विषय पर चिंता कर रहे हैं? स्टडीज ऑफ देयर चिल्ड्रन। आजकल जो पेरेंट्स हैं या इन दिनों जो पेरेंट्स हैं उनकी सबसे बड़ी चिंता क्या हो गई है? फ्रेटिंग ओवर, यानी किसी विषय पर क्या कर रहे हैं वो चिंता कर रहे हैं। किसी विषय पर क्या कर रहे हैं? चिंता कर रहे हैं। किसी विषय पर क्या कर रहे हैं? चिंता कर रहे हैं। कौन सा विषय है? ये विषय हो गया the studies of their children. इस विषय पर आजकल पेरेंट्स क्या कर रहे हैं? फ्रेटिंग ओवर, यानी चिंता कर रहे हैं, परेशान हो रहे हैं। बहुत बढ़िया, सभी बच्चे लगभग जुड़ गए हैं। झल्लाहट करना, सिमी, बहुत बढ़िया। हिंदी, हाँ हिंदी इस प्रकार से पता नहीं हो सकता है। चलिए मोनिका बहुत बढ़िया, good morning Vimla Devi, uh, Vimla Devi ji good morning. Dharam Meena very good morning. Vikas, चलिए बहुत बढ़िया, कुछ बच्चे नए जुड़े हैं, इसी प्रकार जुड़ते रहिए। सभी जो बच्चे जुड़े हैं, सभी बच्चे जो पुराने हैं, अपने अपने दोस्तों को फटाफट एक बार शेयर कीजिए ताकि सभी को लाभ मिल सके। आप सभी को बताया कीजिए कि फ्री में आपको इंग्लिश वोकैबुलरी पढ़ाई जा रही है। मेरी बात समझने की कोशिश करेंगे आप एक बार, सभी जो नए बच्चे जुड़े हैं, पुराने बच्चे जुड़े हैं, सभी एक बार बात समझने की कोशिश करेंगे कि वोकैबुलरी एक ऐसा सब्जेक्ट है, वोकैबुलरी एक ऐसा टॉपिक है बेटा जो आपको सिस्टमेटिक तरीके से, अगर आप पूरा यूट्यूब चेक करेंगे, सिस्टमेटिक तरीके से बहुत कम टीचर्स आपको पढ़ाते हैं। किसी दिन क्या, किसी दिन क्या, किसी दिन क्या, ऐसे बहुत सारे आपको वीडियोस मिल जाएंगे, लेकिन सिस्टमेटिक तरीके से आपको पता है आज ग्यारहवीं बारहवीं क्लास चल रही है हमारी वोकैबुलरी की, हमने बहुत सारे शब्द पढ़े हैं, सिस्टमेटिक तरीके से काफी सारे क्वेश्चंस को सॉल्व करने की कोशिश की है, पुराने एग्जाम के क्वेश्चंस मैंने आपको कराए हैं। तो इन प्रश्नों का आपका, आपका सीधा संबंध है आपके एग्जाम से, और वहां पे डायरेक्टली क्वेश्चंस पुटअप होते हैं, क्योंकि मैं जो वोकैबुलरी आपको करा रहा हूं वो पुराने एग्जाम की वोकैबुलरी है, यानी पुराने एग्जाम में पूछे गए प्रश्न है, इसलिए एग्जाम में मिलने की संभावनाएं बहुत ज्यादा है। सर आप नोटिफिकेशन नहीं आया, लेट हो गया, कोई बात नहीं अजय, बस रोज जुड़िए, आप पढ़ते रहिए, ठीक है।
Kanhaiya ji very good morning. तो इस प्रकार आप सभी जुड़े हैं, आप वोकैबुलरी की फ्री क्लास आपको मिल रही है। इससे अच्छा इस लॉकडाउन के समय में क्या हो सकता है आपके लिए, मुझे बताओ। घर बैठे फ्री इंग्लिश में आपको पढ़ा रहा हूं, इससे अच्छा क्या हो सकता है, ठीक है। तो इंग्लिश आप पढ़ें, घर बैठे रोजाना पढ़ें, अपने दोस्तों को भी बताएं कि ऐसी क्लास चल रही है, और भी सब्जेक्ट की क्लास चल रही है, उसको भी आप पढ़ें। चलिए, <clears throat> तो मैंने बोला फ्रेट एक नया शब्द था जो आज हमने सीखा। फ्रेट का मतलब है क्या करना, चिंता करना। तो आप याद कर सकते हैं इस तरीके से <coughs> भी, टेंशन करना, उस तरीके से याद कर सकते हैं कि nowadays parents are fretting over. Parent जो है अभी क्या कर रहे हैं, चिंता कर रहे हैं, या उनको बहुत ज्यादा क्या है, दुख है। किस चीज को लेकर दुख है कि यार हमारे बच्चों की पढ़ाई का क्या होगा, हमारे बच्चों की पढ़ाई का क्या होगा। तो इस समय पेरेंट्स का सबसे बड़ा दुख क्या है, उनके बच्चों की स्टडी नहीं हो पा रही है। तो इस फ्रेटिंग ओवर का क्या मतलब है, चिंता करना या किसी विषय पर क्या करना, चिंता करना। Worry, anxious, unhappy, very good, बिल्कुल एंक्सियस यानी भी चिंतित होना होता है। तो याद रखेंगे ये फ्रेट जो शब्द मैंने लिखा है इसको मैंने वर्ब के रूप में काम में लिया है, और एंक्शियस जो आप बता रहे हैं वो एडजेक्टिव है। तो ये वर्ब है, एक क्रिया है, इसको क्रिया के रूप में हम काम में लेते हैं। किस रूप में काम में लेते हैं, क्रिया के रूप में। All student fret over exam date या fret on exam date, on तो नहीं आता, ओवर आता है इसके साथ। तो एग्जाम डेट, बिल्कुल एग्जाम डेट को लेकर बच्चे काफी अभी परेशान चल रहे हैं, चिंता में चल रहे हैं, चिंतित हैं। वरी, बिल्कुल आप वर्ब इसके लिए ले सकते हैं। वरी यानी भी क्या होता है, चिंता करना होता है, ठीक है, बहुत बढ़िया। हम देखते हैं कि आगे हमारे पास क्या है आज। इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए आप एक बार, फिर हम आगे बढ़ते हैं। चलिए, हाँ, तो हम इडियम्स की बात कर रहे थे, कुछ नए इडियम्स मैं आपके लिए लेकर आया हूं, वो हम पढ़ेंगे। एक बार चेक कर लीजिए, आवाज सही आ रही होगी, ठीक है।
चलिए देखिए, कुछ नए इडियम्स हैं हमारे पास जिनको हम सीखने की कोशिश करेंगे। दिख रहा है सभी को? डिस्ट्रेस, बॉदर, बॉदर यानी परेशान करना हो गया। चलिए बनवारी जी बहुत बढ़िया। हाँ चलो <clears throat> देखो सभी क्या दिख रहा है आपको, एक बार मुझे बता दो फिर आगे बढ़ेंगे। पहला हमारा इडियम है अ हार्ड नट। नहीं दिख रहा? दिख रहा है ना, बढ़िया। चलिए पहला इडियम है हमारा a hard nut to crack. A hard nut, nut का अर्थ क्या है? सुपारी, और क्रैक करना यानी उसका समाधान करना या उसको फोड़ना। ठीक है, तो मैंने वैसे पहले पढ़ा दिया आपको a hard nut to crack, कोई ऐसी चीज हो, कोई ऐसी समस्या हो जिसका समाधान करना बड़ा मुश्किल हो, जिसको सॉल्व करना बड़ा मुश्किल हो, कोई क्वेश्चन ऐसा आ जाए जिसको सॉल्व करना बड़ा मुश्किल हो जाए, तो वो चीज हमारे लिए इस मुहावरे के बराबर हो जाएगी a hard nut to crack, a hard nut to crack. तो हार्ड नट टू क्रैक का डायरेक्टली आंसर क्या होता है? डिफिकल्ट प्रॉब्लम, या तो कोई डिफिकल्ट प्रॉब्लम हो सकती है या कोई डिफिकल्ट टास्क हो सकता है। टास्क यानी भी क्या होता है? काम होता है। टास्क यानी भी क्या होता है? काम होता है। दस नंबर नहीं दिख रहा, हाँ तो दस बस दिख जाएगा, पहले अपन फर्स्ट पढ़ रहे हैं, है ना। दस की टेंशन क्यों ले रहे हो आप, है ना। सही दिखना चाहिए, एक बार मैं भी चेक कर लेता हूं। देखिए आप झूठ बोल रहे हैं, सही बोल रहे हैं, सही दिख रहा है, है ना, सही दिख रहा है, झूठ बोल रहे हैं आप। हमें फर्स्ट से ध्यान देना है, दसवां दिखे नहीं दिखे, धीरे धीरे आगे बढ़ेंगे हम तो, ठीक है। तो हमने पहला इसमें मुहावरा पढ़ा, पहला इसमें मुहावरा क्या पढ़ा? A hard nut to crack, जिसका आंसर क्या हो गया? सीधा सीधा डिफिकल्ट प्रॉब्लम, या कोई ऐसा काम, कोई ऐसा डिफिकल्ट काम जो हमसे करने में बड़ा क्या लगे, उसमें मेहनत लगे, मुश्किल हो, तो ऐसे काम को हम क्या बोलेंगे? A hard nut to crack. बिना मेहनत के एग्जाम पास करना, सिंपल सी बात है, हार्ड नट टू क्रैक ही है। एग्जाम पास करने के लिए बहुत मेहनत की जरूरत है। चलिए, <clears throat> a thorn in the flesh, <clears throat> a thorn in the flesh, काम में हमेशा होने वाली बाधा। A thorn in the flesh, directly इसका आंसर क्या होगा? कांस्टेंट सोर्स ऑफ अनोयंस, यानी काम में हमेशा होने वाली जो बाधा है उसको हम क्या बोलेंगे? A thorn in the flesh.
वैसे थॉर्न यानी क्या होता है? कांटा होता है, और फ्लैश यानी क्या होता है? मांस होता है। सिंपल सी बात है कि जो व्यक्ति नॉनवेज खाते हैं या फिश खाते हैं, ऐसा समझे डायरेक्टली, जो व्यक्ति फिश खाते हैं या नॉनवेज खाते हैं तो फिश में हमेशा क्या मिलता है उनको? कांटा मिलता है। जब भी खाते हैं कांटा निकालना पड़ता है, सिंपल सी बात है। तो फिश खाने में हमेशा किसका सामना करना पड़ता है? उस कांटे को निकालने की बाधा का सामना करना पड़ता है। सिंपल सी बात है, तो याद हो जाएगा। A thorn in the flesh का मतलब हो गया काम में हमेशा होने वाली बाधा, यानी कांस्टेंट यानी लगातार सोर्स ऑफ अनोयंस। अनोयंस यानी वही परेशानी या बाधा हो गई, ठीक है। चलिए तीसरा है हमारा at one's beck and call. ये बीईसी के जो लिखा हुआ है बिल्कुल सही है, इसमें कोई गलती नहीं है, इस चीज पर भी आपको ध्यान देना है। चलो देखो, at one's beck and call, ये बहुत अच्छा मुहावरा है, बहुत नया मुहावरा है, इसको एग्जाम में आने की संभावना बहुत ज्यादा है, ये मैं साथ साथ आपको पहले ही बोल रहा हूं, तो इंपॉर्टेंट लगाकर इसको पढ़िए। लगभग तीन चार साल हो गए एसएससी में इसको आए। चलिए, एनोयंस का मतलब भी बाधा या परेशानी। बनवारी, एनोयंस का मतलब भी क्या होता है? बाधा या परेशानी। आज मैं आपके लिए <coughs> वैसे वन थाउजेंड इडियम्स हैं इस फाइल में, एक हजार इडियम्स हैं, एक हजार मुहावरे हैं। हम कोशिश करेंगे जितना हो सके उनको पढ़ने की और इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पढ़ने की, ठीक है। वन थाउजेंड इडियम्स है, एक हजार आपके पास मुहावरे हैं, ठीक है। हम इनको आराम से सॉल्व भी कर सकते हैं, पढ़ भी सकते हैं, बस आपका साथ चाहिए। इन मुहावरों के बाहर आपके एग्जाम में एक भी इडियम, एक भी मुहावरा नहीं आएगा, इसकी मेरी गारंटी है। चाहे आप आरपीएससी का एग्जाम दें, चाहे पटवारी का दें, चाहे एसएससी बैंक का दें, इन इडियम्स को अगर आपने पढ़ लिया है, इनके बाहर आपके एग्जाम में एक भी क्वेश्चन नहीं आएगा। इडियम्स से ये मेरी गारंटी है। ये कलेक्शन है मेरे पास लगभग अब तक आए हुए सारे इडियम्स का और कुछ लेटेस्ट इडियम्स का, ठीक है। इसलिए सभी जुड़ते रहिए और सभी पढ़ते रहिए। ध्यान दें तो हमने बात की कि सर एक मुहावरा है at one's beck and call. At one's beck and call, इसका मतलब है किसी के कंट्रोल में होना, किसी के नियंत्रण में होना या किसी के आदेश के अनुसार काम करना, यानी under one's control. Under one's control, किसी के कंट्रोल में होना, किसी के कंट्रोल में होना, यानी at one's beck and call. Directly प्रश्न आएगा और आंसर में आपको क्या मिलेगा कि किसी के किस में होना, कंट्रोल में होना, नियंत्रण में होना। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट देखते हैं एन एसिड टेस्ट। देखो एसिड आप जानते हो क्या होता है, बहुत तगड़ा, बहुत गंभीर चीज होती है, बहुत खतरनाक चीज होती है एसिड।
हाँ सिमी, इस प्रकार से आप बोल सकते हैं। देख, जैसे आप बोल सकते हैं she is always she is always at my beck and call. और आपको बहुत अच्छे से याद करना है तो सिंपल सी बात, इसको इस तरीके से याद कर लीजिए। हस्बैंड हमेशा वाइफ के बैक एंड कॉल में होता है। हस्बैंड हमेशा वाइफ के बैक एंड कॉल में होता है। हस्बैंड हमेशा वाइफ के बैक एंड कॉल में होता है। कॉल करेगी तो भाई साहब उसको आना पड़ेगा, सिंपल सी बात है। सर जी पीडीएफ सेंड कर देना। हाँ <clears throat> चलिए, तो एन एसिड टेस्ट यानी क्या हो गया, गंभीर परीक्षण यानी अ क्रिटिकल टेस्ट। और एक क्रिटिकल यानी बहुत गंभीर, बहुत डिफिकल्ट टेस्ट किया जाना, जांच होना, वो क्या हो गया, एक एसिड टेस्ट के बराबर था। किसके बराबर था? एक एसिड टेस्ट के बराबर होगा। पांचवा है all eye for an eye. पांच पढ़ा रहा हूं आपको मैं, या ज्यादा से ज्यादा दस पढ़ाऊंगा आपको मैं, फिर इन दस को वापस रिवाइज करेंगे अपन बोर्ड पे। हमारा मेन मकसद है इनको याद करना। आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए और मुझे जब मैं इसको बोर्ड को बंद कर दूंगा, नेक्स्ट स्लाइड खोलूंगा, आप मुझे बताएंगे सर पहला ये था, दूसरा ये था, तीसरा ये था। हम इन पर बात करेंगे, उनका याद करने की कोशिश करेंगे। <clears throat> Thank you sir अच्छी इंग्लिश के लिए। हाँ दीपक कुमार, बिल्कुल रोजाना आप जुड़िए, रोजाना आठ बजे क्लास चल रही है इंग्लिश वोकेबलरी की, लगभग दसवां ग्यारहवां पार्ट है वोकेबलरी का। काफी कुछ बेटा हमने पढ़ लिया है और इसी प्रकार हम आगे बढ़ते रहेंगे। एक दो दिन में मैं आपके लिए प्रश्न लेके आऊंगा, लगभग बीस तीस चालीस प्रश्न लेके आऊंगा, वो आपके लिए ऐसा मानो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। डायरेक्टली एक प्रश्न दो प्रश्न आपके कंफर्म मिल सकते हैं एग्जाम में, इसकी गारंटी है। तो उसको भी मैं तैयार कर रहा हूँ, एक दो दिन में आपके सामने लेकर आऊंगा। एलन गुजर थोड़े डिफिकल्ट और दो, हाँ बिल्कुल और ज्यादा डिफिकल्ट होंगे, टेंशन ना लीजिए आप। चलिए देखिए, तो चार हमने याद कर लिए, वापस चारों को रिवाइज करेंगे। कोई भी समस्या जो हमारे लिए कैसी हो, बहुत ज्यादा डिफिकल्ट हो, या कोई भी काम जो हमारे लिए बहुत ज्यादा डिफिकल्ट हो, तो हम क्या बोले कि यार ये तो एक ऐसे सुपारी के दाने के बराबर है जिसको फोड़ना यार बड़ा मुश्किल है। यानी कोई ऐसा सुपारी का दाना जिसको फोड़ना बड़ा मुश्किल हो, तो वही एक ऐसा काम के बराबर होगा जिसको करना बड़ा मुश्किल होगा। बात समझ में आ गई? तो सबसे पहला मुहावरा जो हमने पढ़ा वो क्या था, a hard nut to crack, यानी कोई एक डिफिकल्ट प्रॉब्लम हो गई। प्रॉब्लम की जगह बेटा एग्जाम में टास्क आ सकता है, और टास्क का मतलब क्या होता है, वर्क होता है। वर्क यानी भी क्या होता है, काम होता है। कोई डिफिकल्ट काम हो गया सॉल्व करना। <clears throat> चलिए बहुत बढ़िया, <clears throat> Simi बहुत बढ़िया सेंटेंस बनाती है। Do you believe in an eye for an eye. चलो नेक्स्ट बढ़ते हैं।
Eye for an eye, eye for an eye, यानी सामने वाले ने आपको आँख दिखाई और आपने उसको क्या दिखा दी, आँख दिखा दी। इस प्रकार याद रख सकते हैं आप। आँख दिखाना, आँख दिखाने वाले को लिख लेना कॉपी में साथ के साथ। जब आप लिखो ना पांचवा, कॉपी में नीचे इस प्रकार लिखिएगा हिंदी, आँख दिखाने वाले को आँख ही दिखाना, आँख दिखाने वाले को क्या दिखाया आपने, आँख ही दिखाया, यानी क्या कर दिया, टिट फॉर टैट, जैसे का तैसा, या जैसे को तैसा। <clears throat> Chhotulal nice class आपकी, बहुत बढ़िया, बहुत धन्यवाद आपका। Jyoti Nagar very good morning बेटा, आज लेट हो गए ज्योति आप, है ना, आप तो एसएससी के बच्चे हैं, है ना, दो चार बच्चे एबसेंट है आज एसएससी के। एसएससी के एग्जाम जल्दी आने वाला है, तो एसएससी के बच्चे वोकैबुलरी पे ध्यान दें। पटवारी के एग्जाम की डेट फरवरी में आई गई है, पटवारी में भी लगभग तीन से चार क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएँगे वोकैबुलरी से, इसके लिए ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। चार क्वेश्चन गलत करना, इसका मतलब समझ सकते हैं कि चार क्वेश्चन कितने इंपॉर्टेंट हो-, होते हैं। <clears throat> चलिए, तो मैंने आपको क्या बताया, जब आप इसको अभी कॉपी में लिखें ऑल आई या एन आई, ऑल की जगह एन भी लिख सकते हैं आप। तो जब आप इसको कॉपी में लिखें तो इसको कॉपी में जब आप लिखें तो आप क्या करें, इसके नीचे मैंने अभी क्या लिखा था, आँख दिखाने वाले को आँख दिखाना, ये इसके नीचे आप लिख लीजिए, आँख दिखाने वाले को आँख दिखाना, यानी क्या मतलब है, क्या हुआ, सामने वाले ने जैसा किया आपने भी उसके साथ वैसा ही किया, यानी वो चीज किसके बराबर हो गई, टिट फॉर टैट के बराबर हो गई, यानी जैसे को तैसा। पाँच अपन ने पढ़ लिए हैं, <clears throat> पाँच हमने याद कर लिए हैं। आगे बढ़ते हैं। कमल चौधरी जी सर, बहुत बढ़िया। एट वंस बहुत सिंपल है, फ्रेज में आता है एट वंस, <coughs> इस, ये इस प्रकार भी आता है फोर्थ नाइट, इसका मतलब भी तुरंत होता है। फोर्थ नाइट मतलब भी क्या होता है, तुरंत होता है। एट वंस तुरंत, <clears throat> एक ही समय में। बहुत सिंपल है, फिलहाल के एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, पुराने एग्जाम में आ-, आया करता था, 2013-14 तक पूछा जा सकता था, आज भी पूछा जाए तो सिंपल सी बात है, आप याद करेंगे एट वंस यानी तुरंत, एक ही समय में, at the same time, promptly और इंस्टेंट। इंस्टेंट यानी भी उसी वक्त। <clears throat> दो महीने बाद तो जनाब, दो महीने बाद एग्जाम है, है ना। डेट एक बार चेक कर लीजिए आप, कंफर्म डेट मुझे इतना याद है, दो महीने बाद एग्जाम है, एक बार चेक कर लेना आप। अ, दसवें महीने में एग्जाम है शायद, <clears throat> ठीक है, अक्टूबर में एग्जाम है, एक बार आप चेक कर लेना सभी एसएससी की। चलिए, at home, I feel at home, आरामदायक स्थिति में होना, कंफर्टेबल होना। <coughs> जैसे देखो, मान लो आप कहीं भी जाते हैं, ठीक है, चलो इसको याद कराता हूं मैं। जैसे मान लो हम किसी आ, के घर पे गए या किसी दोस्त के घर पे गए तो या किसी रिश्तेदार के घर गए, तो हमें वो क्या बोलते हैं कि आप ही का घर है, आप ही का घर है, आराम से बैठो। कोई सोफा है, सोफे बैठे हैं तो आराम से बैठो। जैसे अपन तो बिल्कुल डर डरा के बैठते हैं, कहीं नई जगह जाते हैं तो क्या बोलता है सामने वाला, बस आप ही का घर है, आराम से बैठो, कोई दिक्कत नहीं है। यानी सामने वाला क्या बोल रहा है, आपको कंफर्टेबल फील कराना चाहता है, आपको घर थोड़ी नाम कर देगा। अरे भाई आप जाके उनके घर मिलने ही तो गए, आप घर नाम करवाने थोड़े गए, तो आपको ये थोड़ी बोलेगा आप ही का घर है तो ले जाओ। नहीं, उसका मतलब है आपको क्या करवाना चाहता है, वो कंफर्टेबल फील करवाना चाहता है। तो किसी जगह हम नई जगह जाते हैं तो क्या करते हैं, जैसे अब मैं कोई नई जगह जाता हूं या हम कोई नई जगह जाते हैं तो हम क्या करने की कोशिश करते हैं, we try to feel, we try to feel at home. बहुत अच्छा शब्द है, आप इसको रोजाना एक दूसरे की जब आप चैटिंग करते हैं, बात करते हैं एक दूसरे से, घर पे भी दोस्तों से भी, तो इसको काम में ले सकते हैं, दो चार दिन में याद हो जाएगा, कोई बड़ी बात नहीं है। ठीक है, तो आई और वी दोनों लिख दिया मैंने, मैं मेरी भी बात कर लिया मैंने और आपकी भी बात कर ली। Try to feel at home, जब हम किसी दूसरे के घर जाते हैं तो हम क्या कोशिश करते हैं, feel at home. Feel at home का मतलब है घर जैसा महसूस करने की, कंफर्टेबल होने की कोशिश करते हैं। राकेश सैनी एयरफोर्स का अभी तक पता नहीं है। आप ही का घर है, जो खाना है वो खाओ, मोनिका मीणा, बिल्कुल सही बात है, <clears throat> है ना। और हम बहुत सारा बस बोलने की तो देर होती है, सामने वाला लाके रख देता है कि आराम से खाओ, आप ही का घर है, बस फिर तो खाना स्टार्ट, फिर तो प्लेट खत्म होगी तभी हम चुपचाप बैठते हैं, नहीं तो तब तक तो बस <coughs> प्लेट खत्म हुई और फिर पानी पी के मस्त। चलिए बहुत बढ़िया। तो इस तरह से हम इसको याद कर सकते हैं एट होम, याद हो गया होगा मेरे हिसाब से। तो एट होम का मतलब आप ही का घर है, इस तरीके से आप इसको याद कर सकते हैं। यानी सामने वाला हमें क्या करने की कोशिश करता है, एट होम फील करवाने की या कंफर्टेबल फील करवाने की जो है कोशिश करता है। बनवारी जी, लेकिन अभी किसी के घर जाना नहीं हो रहा। अच्छा कोई बात नहीं, <coughs> आगे बढ़ते हैं। आठ, all in all. All in all, लगभग ये जो मुहावरा ऑल इन ऑल है ये 2014-15 तक काफी बार पूछा गया है। ऑल इन ऑल जो मुहावरा है बेटा, जो 2014-15 तक काफी बार पूछा गया है, उसके बाद कम हो गया है। आ, कोई इजी लेवल का कोई एग्जाम होगा तो वहां आ सकता है, फिर भी हमें इसको पढ़ना जरूरी है। ऑल इन ऑल का मतलब हो गया सबसे महत्वपूर्ण या मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज।
ऑल इन ऑल मतलब सब पूरे मिला के बात करें तो हाँ ये आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ऑल इन ऑल इस प्रकार से। तो ऑल इन ऑल का मतलब क्या हो गया, कोई भी चीज आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। The question is all in all, the question is most important, इस प्रकार से आप इसको याद कर सकते हैं। ठीक है, गवर्नमेंट जॉब हमारे लिए क्या है, ऑल इन ऑल के बराबर है। हमारे लाइफ में सब, सब चीज और गवर्नमेंट जो जॉब है पैरेलल है, बराबर है। तो इस तरीके से याद कर सकते हैं। ऑल इन ऑल यानी सबसे महत्वपूर्ण, यानी मोस्ट इंपॉर्टेंट बात हो गई। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट कोई चीज हमारे लिए है तो हम उसको मुहावरे के रूप में क्या बोलेंगे, all in all. All in all English teacher. अच्छा, the most important English teacher, क्या बात है Banwari ji, thank you so much. Sir C H S L बारह दस दो हज़ार बीस से छब्बीस दस दो हज़ार बीस, बिल्कुल कमल सही बता रहे हैं आप। तो इस प्रकार से आप देख लीजिए, टाइम टेबल चेक करते रहा कीजिए। किसी भी बोर्ड का आप एग्जाम दे रहे हो उस बोर्ड की वेबसाइट पर ही चेक कीजिएगा, इधर उधर चेक ना करें आप, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया, सात आठ हो गए हैं, ये दस के दस में पूछूँगा आपसे, समझ रहे हैं आप, मैं दस के दस पूछूँगा आपसे। मेरा मकसद ये फाइल खोलने का मकसद एक ही था कि आपको दस याद करवाऊं और दस याद होने चाहिए। <clears throat> फिर कुछ और नई बात पर चर्चा करेंगे, कुछ इंटरेस्टिंग और आगे बढ़ेंगे। नवा अचील्स हील्स, बहुत इंपॉर्टेंट है बेटा ये, ऐसा समझो अचील्स हील आपके लिए क्या है, ऑल इन ऑल है, सबसे महत्वपूर्ण है वोकैबुलरी में। अचील्स हील यानी <clears throat> कमजोर पक्ष या दुखती रग पर हाथ रखना या दुखती रग होना, a small but fatal weakness. Achilles heels, Achilles heel क्या हो गया, इस तरीके से याद रख सकते हैं, दुखती रग, अचील्स हील्स। हील्स यानी क्या होती है, एड़ियाँ होती है, अचील्स यानी ठीक है ऐसे क्रैक पड़ जाते हैं, ठीक है, एडी में ऐसे क्रैक पड़ जाते हैं तब <clears throat> तो चलने में बड़ी समस्या आती है या भागने में भी और ज्यादा समस्या आती है अगर एडी में हमारे पास ऐसा कुछ हो जाए तो वो हमारा क्या बन जाता है, कमजोर पक्ष बन जाता है, दुखती रग बन जाती है। क्या बन जाती है, दुखती रग बन जाती है। तो इसको आप इंपॉर्टेंट लगा लें, ऑन ऑल इन ऑल लगा लें, वोकैबुलरी में बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अचील्स हील बेटा अभी रिसेंटली मैंने देखा है, रिसेंटली 2018 में दो तीन एग्जाम हुए हैं, वहाँ ये पूछा गया है Achilles heel, all in all prodigal sir. Neeraj बहुत बढ़िया, बस इस तरह से आपका अपना प्यार बनाए रखें, मजा आ जाएगा आपको भी पढ़ने में, बहुत कुछ याद हो रहा है आपको, आगे भी बहुत कुछ याद होगा, एग्जाम में जरूर मिलेगा, ये गारंटी है। छोटी लाल मीणा सर आप बहुत अच्छा पढ़ाते हो, thank you so much. Chicken neck in eastern part of India is Achilles heels for Indian. अच्छा ये बात हो गई, सही बात है, बढ़िया एग्जाम्पल दिया दुर्गेश आपने, ठीक है। तो दुखते रग वाली बात हो गई। <clears throat> नेक्स्ट बात करते हैं अब एड फ्यूल टू फायर। ये तो भाई भारत के लोग और भारत में भी राजस्थान के लोग तो भाई साहब इस चीज के लिए बहुत फेमस है।
राजस्थान के लोग क्या करते हैं? एड फ्यूल टू फायर, आग में घी डालने का काम तो राजस्थानियों का मतलब पैदाइशी है। राजस्थान के लोग इसीलिए जाने जाते हैं किस चीज के लिए? एड फ्यूल टू फायर, <coughs> यानी आग में क्या डालना? घी डालना। आग में क्या डालना? घी डालना। ठीक है, चलो ये ऐसे ऐसे कर लेते हैं कि पाकिस्तान के जो नेता हैं, पाकिस्तान के जो नेता हैं वो क्या काम करते हैं? एड फ्यूल टू फायर, आग में घी डालने का काम करते हैं। कोई छोटा मोटा मैटर भी हो जाए भारत में तो भाई क्या कर देंगे, उसमें और उस आग में घी डाल देंगे। यानी क्या करने की कोशिश करेंगे, वो जो मैटर है बेटा, वो जो मैटर है उसको वर्स बनाने की। वर्स किसका होता है? बैड होता है, बी ए डी बैड, और बैड का बैडर ना होके क्या होता है? वर्स, और क्या होता है? वर्स्ट। बैड, वर्स और worst. To make a matter worse, किसी भी मामले को जो पहले बुरा था अब उसको और ज्यादा बुरा बना दिया, वर्स्ट बना दिया या वर्स बना दिया, तो क्या काम कर दिया? एड फ्यूल टू फायर, आग में घी डालने का काम किया। क्या काम किया? आग में घी डालने का काम किया। देखो एक ऑप्शन और मैं आपको देना चाहूंगा, थोड़ा सा ध्यान दो थोड़ा सा, ये क्वेश्चन और किस तरीके से पूछा जा सकता है। एक और ये वर्ब भी याद करेंगे आप, <coughs> टू अग्रावेट, उच्चारण लिख दिया मैंने, उतार लीजिए साथ के साथ। टू अग्रावेट, <coughs> टू अग्रावेट, कमल इसमें मजा ही अलग है। अच्छा देखो इधर, टू अग्रावेट द मैटर, कोई मामला चल रहा है, आपने क्या कर दिया, उसको अग्रावेट कर दिया, यानी और ज्यादा भड़का दिया, और ज्यादा भड़का दिया। हाँ पीडीएफ आपको मिल जाएगी, पॉजिटिव बैड कंपैरेटिव। पीडीएफ क्या बेटा, फिलहाल जो पढ़ रहे हैं आप उसका स्क्रीनशॉट तो ले ही रहे हैं, क्या दिक्कत है उसमें ना, फिर भी मिल जाएगी, टेंशन ना लीजिए आप। तो ये नई वर्ब याद जरूर रखें आप, ये आए नहीं आए। अग्रावेट मैंने ज्यादातर जब भी एक क्वेश्चन आता है बेटा एग्जाम में, अग्रावेट जो एक वर्ब मिलती है आपको, तो ये अग्रावेट को याद करना बहुत ज्यादा जरूरी है। अग्रावेट यानी क्या करना, भड़काना है और ज्यादा बढ़ाना, मामले को और ज्यादा बढ़ाना। टू अग्रावेट द मैटर यानी मामले को और ज्यादा बढ़ाना, मामले को और भड़काना, यानी आपने क्या काम कर दिया, एड फ्यूल टू फायर, आग में घी डालने का काम किया है। किस चीज का काम किया है? आग में घी डालने का काम किया है। <clears throat> बहुत बढ़िया तेजाराम, शानदार। तो दस हमें याद हो गए हैं, दस के दस को वापस रिवाइज करेंगे और आपको मुझे बताना है कि सर याद हो गए हैं। ये लीजिए, ये दस के दस को मैंने ऐसे ले लिया।
ये लो, एक बार सभी इसका स्क्रीनशॉट ले लो अगर पहला नहीं लिया हो तो। हमने पढ़ा सबसे पहले, हमने सबसे पहले पढ़ा a hard nut to crack, यानी एक बहुत डिफिकल्ट टास्क, बहुत डिफिकल्ट काम करने के लिए। A thorn in the flesh, मांस में कांटा, मांस में कांटा हमेशा ही होता है, तो कोई हमेशा होने वाली बाधा है तो उस चीज को आप क्या बोल सकते हैं, a constant source of annoyance. At once beck and call, किसी के कॉल पर वापस आ जाना, कोई आपको कॉल करे और आप काम कर रहे हैं वापस आ गए, ऐसा याद कर लो। कोई आपको कॉल कर रहा है, आपको किसी का कॉल आया और आप वापस अपना काम छोड़कर आ गए, यानी आप क्यों आए, क्योंकि आप उसके कंट्रोल में हैं, आप उसकी बात मानते हैं। तो किसी के नियंत्रण में होना यानी बैक और कॉल में होना। एन एसिड टेस्ट, कोई टेस्ट ऐसा हो जो एसिड के बराबर हो, तो आपको पता है एसिड बहुत तगड़ा, बहुत गंभीर, बहुत खतरनाक होता है, तो वो टेस्ट आपके लिए कैसा हो जाएगा, वो परीक्षण आपके लिए कैसा हो जाएगा, क्रिटिकल परीक्षण हो जाएगा। आई फॉर एन आई, जो आपको आँख दिखाए उसको आप आँख दिखाओ, जो आपको आँख दिखाए उसको आप आँख दिखाओ, यानी आपने क्या किया, जैसे को तैसा, टिट फॉर टैट, जैसे को तैसा, टिट फॉर टैट। फिर पढ़ा आपने एट वंस, सिंपल था, तुरंत एक ही समय में साथ के साथ काम हो जाना, यानी एट वंस हो जाना। एट होम, घर जैसा फील करना, एट होम घर जैसा फील करना, यानी सिचुएशन कैसी हो गई, कंफर्टेबल फील करना। किसी के भी घर जाते हैं हमें कैसा फील करना होता है, एट होम टाइप सा फील करना होता है, यानी आरामदायक सा, कंफर्टेबल सा फील करना होता है। ऑल इन ऑल, पूरी बात करें तो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट, ऑल इन ऑल यानी सबसे महत्वपूर्ण, मोस्ट इंपॉर्टेंट, मोस्ट इंपॉर्टेंट कोई चीज है तो वो क्या है, ऑल इन ऑल है, ऑल इन ऑल। नेक्स्ट पढ़ा अपन ने अचील्स हील्स, क्या पढ़ा, अचील्स हील्स। इसको थोड़ा सा ऊपर कर देता हूं मैं, ये लो, अचील्स हील्स, अचील्स हील्स मैंने पढ़ाया भाई। एडियो में क्या है, आपके क्रैक आया हुआ है, यानी चलने में समस्या है। अब किसी ने क्या बोला आपको, भाई चल आजा, घूमते हैं फिरते हैं दौड़ते हैं, तो उसने क्या किया, आपकी दुखती रग पर हाथ रख दिया कि यार अभी तो मेरी एडियो में समस्या हो रही है, मैं भाग नहीं सकता है, चल नहीं सकता, यानी छोटा लेकिन बहुत खतरनाक हमारी वीकनेस, कमजोरी, <coughs> तो वो क्या होगी, अचील्स हील होगी। फिर राजस्थानी या पाकिस्तानी किसके लिए फेमस है, ज्यादातर पाकिस्तानी नेता क्या काम करते हैं, आग में घी डालने का काम करते हैं, यानी मैटर को क्या बना देते हैं, वर्स बनाते हैं, और इस वर्स बनाना, मैटर को और ज्यादा भड़काना, इसके लिए एक वर्ब मैंने आपको सिखाई है बेटा, ये वर्ब जरूर याद रखें, अग्रावेट। कौन सी वर्ब है ये, अग्रावेट। <coughs> चलो अब आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, नहीं लिया हो तो मैं एक बार ये लो।
चलिए एक बार आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, अब दिख रहा है बढ़िया। एक बार स्क्रीनशॉट लीजिए, सभी स्क्रीनशॉट लो, फिर आगे बढ़ेंगे। अब पूछूंगा मैं आपसे, दस मैंने आपको याद कराए हैं, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, सबको दिख जाएगा बढ़िया। जल्दी से स्क्रीनशॉट लो, मुझे सेंड करो कि सर हाँ अब हो गया, अब आगे बढ़े। स्क्रीनशॉट बोलते ही ले लिया करो, एकदम फैंटास्टिक हेमराज। चलिए बहुत बढ़िया, इसी प्रकार आप पढ़ते रहें, आप साथ दीजिए, बस मजा आ जाएगा आपको भी, ठीक है। जितना आनंद आपको आ रहा है पढ़ने में, उतना आनंद मुझे आ रहा है पढ़ाने में। बस आपका साथ बनाए रखें, सपोर्ट करते रहें, पढ़ते रहें। हो गया स्क्रीनशॉट का काम आपका। चलिए तो हमने दस मुहावरे पढ़े और आज एक का एक नया शब्द फ्रेट पढ़ा। और कल के जो, कल का जो मुहावरा था स्वान सॉन्ग, क्या किया हमने? स्वान सॉन्ग का एक प्रश्न सॉल्व किया जिससे हमें स्वांग सॉन्ग याद हो गया, स्वांग, स्वान सॉन्ग याद हो गया। सर थोड़ा जूम करो, नोट्स बना रहे हैं। हाँ मोनिका बिल्कुल, नोट्स बनाओ आप, नोट्स बनाना जरूरी है। चलिए तो दस हमने मुहावरे पढ़े हैं। अब आपसे मैं पूछूंगा, फटाफट से आप मुझे बताएंगे, ठीक है। ऑल इन ऑल, चलिए कमेंट आना चाहिए अब आपका, फटाफट से कमेंट आना चाहिए अब आपका। ऑल इन ऑल का मतलब क्या होना? मैंने आपको पढ़ाया, आपको याद हुआ नहीं हुआ, ये आपकी जिम्मेदारी है। अब आप मुझे बताओ फटाफट से क्या होगा। सर मैंने टीवी, अच्छा डायरेक्ट डायरेक्ट पढ़ा था सर, पूरा समझ आ गया। तेजाराम बिल्कुल बहुत बढ़िया, बस पढ़ते रहिए। अब फटाफट से मुझे आप इसका जवाब बता दीजिए क्या होगा। मैं मान जाऊंगा कि आप अभी तक आधे घंटे से टाइम वेस्ट नहीं, पढ़ाई कर रहे थे। ऑल इन ऑल, जल्दी से टाइप नहीं करना है, मतलब बताना है, मैं पूछूंगा क्या होगा। <clears throat> ऑल इन ऑल का मतलब मोस्ट इंपॉर्टेंट। क्या बात है पूर्णिमा, क्या बात है ज्योति, सावन, हेमेंद्र, बहुत बढ़िया। तो ऑल इन ऑल का मतलब क्या हो गया? मोस्ट इंपॉर्टेंट कोई चीज हमारी लाइफ में है तो वो चीज हमारे लिए क्या है सर? वो ऑल इन ऑल है। वो चीज हमारी लाइफ में है तो क्या है? अजय, निकिता, बनवारी, कामिनी, दीपक, नजरेश, बिंदिया, लक्ष्मीकांत, रिया, दुर्गेश, बबीता, मदनलाल, खुशबू, संतोष, कृष्ण कुमार, सरोज, हाँ सरोज गुड मॉर्निंग, कल्पना, चलिए बहुत बढ़िया, सभी ने बहुत बढ़िया जवाब दिया है। मिस्टी, सावन, राम सिंह, अजय, अनीता जी, <clears throat> चलिए बहुत बढ़िया। दूसरा पूछूंगा, खुश ना होइए, मैं चाहता हूं दस के दस याद हो जाएं, दस के दस याद हो जाएं। चलो इसको तो मैं लिख ही देता हूं, चलो मिटा नहीं रहा। तो ऑल इन ऑल का मतलब क्या हो गया? मोस्ट इंपॉर्टेंट हो गया। ऑल इन ऑल का मतलब क्या हो गया? मोस्ट इंपॉर्टेंट हो गया। चलिए चलिए एन आई टू आई, इसका मतलब बताओ क्या होगा फटाफट से। इंटरनेशनल टाइगर डे टू है। अच्छा सरोज मीणा, हाँ सही आंसर है सभी का, मोस्ट इंपॉर्टेंट। छोटीलाल, दीपक, नीरज, राकेश, प्रकाश, चेतना, संजय, <clears throat> इसका बताओ फटाफट से। An eye to eye, a hard nut to crack, thorn in the flesh. जल्दी से जल्दी से। <clears throat> बहुत बढ़िया अजय, माही, कल्पना, पूर्णिमा, आशीष, नजरेश, दुर्गेश, लक्ष्मीकांत, हेमेंद्र, बिंदिया, सभी टिट फॉर टैट बता रहे हैं। <clears throat> A rose a rear, tit for tat, Banwari, Deepak, tit for tat, Abhimanyu, Jyoti Nagar, बहुत बढ़िया, संदीप, संतोष प्रजापति, रिया गुप्ता, बबीता, सावन, बहुत बढ़िया, संजय, प्रदीप, खुशबू, सभी का सही जवाब, बहुत बढ़िया, सभी सही तरीके से पढ़ रहे हैं। मोनिका, चेतना, चलिए तो एन आई टू आई का मतलब क्या लिखा भाई? जब सामने वाला आपको आंख दिखा रहा है तो आप भी उसको क्या दिखा दीजिए, आंख दिखा दीजिए, यानी टिट फॉर टैट हो गया, जैसे को तैसा, जैसे को तैसा। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। तो दूसरा मुहावरा था हमारा, कोई हमें आंख दिखा रहा है तो उसको हमें क्या दिखानी है, आंख दिखानी है, तभी पार पड़ने वाली है, नहीं तो ऐसे तो पार पड़ेगी नहीं। <clears throat> चलो अब आप इसका बताएंगे क्या होगा। A thorn in the flesh, a thorn in the flesh. चलिए कमेंट आने चाहिए, धुआंधार धमाकेदार कमेंट आने चाहिए आपके, सभी को याद होना चाहिए, ये मेरी जिम्मेदारी है, यही हमारा टारगेट है। <clears throat> चलिए, a thorn in the flesh, a thorn in the flesh, जल्दी से, <clears throat> जल्दी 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 बताइए।
जल्दी फटाफट से, याद होगा या नहीं होगा वो उसी से पता चलेगा। आंख दिखाने वाले को आंख दिखाना, अजय यादव बिल्कुल बहुत बढ़िया। Ashish, a constant source of annoyance, a constant source of annoyance. चलिए, अनोयंस यानी बाधा, अनोयंस यानी बाधा। संतोष प्रजापति बहुत बढ़िया जवाब। लक्ष्मीकांत, नजरेश, पूर्णिमा, दुर्गेश <clears throat> बहुत बढ़िया। थॉर्न इन द फ्लैश, <clears throat> इसको ऐसे याद रखो हिंदी में देखो तो ऐसे याद हो जाएगा बेटा ना। फिश के मांस का कांटा, ऐसे याद रख लो, फिश के मांस का कांटा। अगर आप में से कोई नॉनवेज है, मछली खाता है, नहीं खाता तो भी याद रख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, जरूर नहीं है खाएं आप। A thorn in the flesh यानी फिश के मांस में कांटा होता है, यानी फिश मछली का जो मांस है, जब भी आप मछली खाएंगे तो मछली में क्या मिलेगा आपको, कांटा मिलेगा। यानी हमेशा आपको खाने में क्या आएगी, बाधा आएगी। हमेशा आने वाली बाधा, हमेशा आने वाली बाधा, और हमेशा आने वाली बाधा को हम क्या बोलते हैं, थॉर्न इन द फ्लैश। तो अब क्या बोलेंगे, ए कांस्टेंट यानी लगातार, <clears throat> सोर्स यानी वो सोर्स हो गया, स्रोत हो गया, ऑफ अनोयंस। अनोयंस यानी भी क्या होती है, बाधा, ठीक है, परेशानी, बाधा या परेशानी। बहुत बढ़िया, सभी ने सही, सही जवाब दिया। मदन, प्रेम प्रकाश, संतोष, मोनिका, सावन, प्रदीप कुमार खटाना, संजय गुजर, कृष्ण कुमार मीना, अजय, अंजू कुमारी, आज नई बच्ची जुड़ी है अंजू, रोजाना आइएगा आठ बजे, रोजाना पढ़िए आप, मजा आएगा आपको। राकेश सैनी, अनीता बिल्कुल बहुत बढ़िया, बनवारी शानदार। <clears throat> चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे, नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे, अब तो लिख दिया, अब तो आ गया होगा। फटाफट से मुझे बताओ अचील सील का मतलब क्या होगा, फिर नेक्स्ट लिखूंगा मैं। <clears throat> जल्दी से मुझे बताओ अचील सील का मतलब क्या होगा, फिर आगे बढ़ेंगे अपन। अचील्स हील का मतलब बताओ जल्दी से, अभी पढ़ा है हमने। अचील्स हील का मतलब क्या होगा? <clears throat> अचील्स हील्स का मतलब क्या होगा, जल्दी से। Small but fatal weakness, small but fatal weakness, बहुत बढ़िया। संतोष, अभिमन्यु, कल्पना, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। <clears throat> चलिए नेक्स्ट है आपका एट होम इधर और एट वंस इधर। अब आपका एक साथ दो कमेंट आने चाहिए, एक साथ दो कमेंट आने चाहिए। जल्दी से अब आप मुझे बताएंगे। बिंदिया, दीपक, पूर्णिमा, कामिनी, रिया, संतोष, ज्योति, प्रेम प्रकाश, अजय, बिल्कुल सही है, बहुत बढ़िया। Pushpendra very good morning, late हो गए पुष्पेंद्र आज आप। चलिए प्रदीप आपका भी सही है, अनीता आपका भी सही है, <clears throat> खुशबू कुमावत, चेतना, माही, बहुत बढ़िया। मेरा मकसद आपको याद कराना है, आपकी कॉपी भरना नहीं है, ये हमेशा आप याद रखिए। आप आएंगे तो कुछ सीख कर ही जाएंगे, ये मेरी गारंटी है। आप आएंगे तो आपको चाहे एक ही शब्द याद हो लेकिन होगा, ये मेरी गारंटी है। वैसे जितना पढ़ेंगे उतना याद होता है, फिर भी मैं बता रहा हूं कि जित अगर आप आएंगे तो आपको शब्द याद होगा, इसकी मेरी गारंटी है। ये नहीं मैंने आपकी कॉपी भरवा दी, नोट्स बनवा दिए, टाइम वेस्ट कभी नहीं होगा मेरी क्लास में, इसकी गारंटी है। रोजाना सुबह आठ बजे जरूर आप इंग्लिश पढ़िए, वोकैबुलरी की क्लासेस चल रही हैं, बहुत बढ़िया चल रही है, सिस्टमेटिक तरीके से हम पढ़ रहे हैं। अब दोनों एक साथ दो कमेंट आने चाहिए, इधर और इधर। एट होम का मतलब क्या होगा और एट वंस का मतलब क्या होगा। <clears throat> At home और एट वंस का मतलब क्या होगा। <clears throat> जल्दी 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 फटाफट से फटाफट से। क्या बात है, बहुत बढ़िया, सभी बच्चे लगातार कमेंट कर रहे हैं, धुआंधार बारिश हो रही है कमेंट्स की। तो देखो याद हो रहा है आपको, तो आपकी जिम्मेदारी क्या बनती है आपको पता ही है। कल आज जितने लाइव थे उससे ज्यादा लाइव होने चाहिए। आप अपने दोस्तों को, भाई बहनों को बताएंगे कि ऐसी क्लास चल रही है, आप जरूर देखिए, सुबह आठ बजे वोकैबुलरी की क्लास चल रही है। तो आपने बताया एट होम का मतलब क्या हो गया कि किसी के घर जाकर एट होम फील करना, यानी कंफर्टेबल महसूस करना, आराम महसूस करना। और एट वंस यानी क्या हो गया, तुरंत, तुरंत हो गया। तुरंत को क्या बोलेंगे, at the same time, comfortable at the same time, instant. Very good, बहुत बढ़िया बेटा, बहुत बढ़िया, शानदार तरीके से पढ़ रहे हैं आप, मजा आ रहा है मुझे पढ़ाने में भी और आपको पढ़ने में भी। दो मुहावरे यहां से आज हमने लगभग दस मुहावरे याद करें। क्या आप मुझे एक मुहावरे का और जवाब दे सकते हैं? एक मुहावरे का और जवाब दे सकते हैं क्या? A hard nut to crack. जल्दी से फटाफट से इस मुहावरे का जवाब दे दीजिए, आपको मजा आ जाएगा और आपके दस मुहावरे आपको याद हो जाएंगे, नया शब्द याद हो जाएगा। चलिए <clears throat> जल्दी से लास्ट क्वेश्चन है आज का, फिर कल हम आगे बढ़ेंगे। जल्दी से फटाफट से बताइए क्या आंसर होगा, जल्दी से। <clears throat> Notification की प्रॉब्लम सॉल्व करवा दो, आती ही नहीं है। एक बार अजय यादव आप, अ, सब्सक्राइब कीजिए चैनल को, नहीं कर लिया है तो वापस एक बार हटा के दोबारा सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन जरूर दबाइए, तो उससे क्या है सबके पास नोटिफिकेशन आ जाएगा क्लास स्टार्ट होते ही। नहीं आए तो हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करें, Clear Vision Classes सर्च करें टेलीग्राम चैनल पर, वहां ज्वाइन करें टेलीग्राम, वहां पर डायरेक्टली आपको सारी चीज की नोटिफिकेशन मिल जाएगी।
<clears throat> Ashish, Laxmikant, Durgesh, Ajay, Deepak, Purnima, Nikita, Sanjay, Ram Singh, Kamini, Santosh, Babita, Bindiya, सभी difficult problem, difficult task, difficult problem, difficult task, difficult problem, difficult task. बहुत बढ़िया, सभी शानदार तरीके से पढ़ाई कर रहे हैं, मजा आ गया आज। <clears throat> देखो आप सही लाइव चल रहे हैं, साठ लाइव आ गए। हाँ सत्तर आते थे दो तीन दिन पहले, दस बच्चे गायब हो गए हैं, उनको वापस लाइए, ये आपकी जिम्मेदारी है कि कल इससे ज्यादा लाइव होने चाहिए। एक एक बच्चा भी अगर आप जोड़ते हैं तो एक सौ बीस बच्चे कल लाइव होते हैं। या आप एक प्रॉमिस कीजिए अपने आप से कि कोई सामने वाला टीचर आपको फ्री में इंग्लिश पढ़ा रहा है, इतने शानदार मेहनत आपके लिए की जा रही है, बहुत और भी सब्जेक्ट की क्लास फ्री चल रही है, तो आप भी उन टीचर्स को सपोर्ट करें, चैनल को सपोर्ट करें, क्लियर विजन को सपोर्ट करें। हम हमेशा आपको पढ़ाते रहेंगे, पढ़ाने में हम हमेशा आपका साथ देंगे, सिखाने में, और हमेशा आपको परीक्षा में पास करवाने की कोशिश लगातार करते रहेंगे। इसी प्रकार जुड़े रहिए। कल सुबह वापस मिलते हैं आठ बजे, शानदार तरीके से मुहावरे पढ़ेंगे, वोकैबुलरी पढ़ेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद, thank you so much.